हेलो बाइस वेलुकम बेक्ट तू अनधर वीडियो आप हम रेक्शन करने वाले है जम जम की पानी यह उडे पानी का राहसी है यह है इन इलब दखता रहती है इनको भी चाली वीडियों को बहुत आथे रहते पानी का रहस्ते जानके आपके ऊड़ जाएंगे क्योंकि यह कुरियोसिटी वाला एकदम टाइटल बनाए और वीडियो में आप सब कैसे लग लगें कमेंट करके बताएं जरूर बताना यार क्योंकि हमने लाश्ट टाइम भी बहुत सारे वाक्या किये हैं जैसे कि नुए कस को चैनल में मिल जाएगी लेकिन सब्सक्राइब जरू कर लेना और वीडियो को लाइक जरू कर देना फिलाल वीडियो को स्टार्ट कर लेते और जम जम के पानी का रहस्ती है जानते देखते क्या है मेरा नाम अस्व कहान और आप देख रहे हैं इंडियन मसलिम सबसे बहतरी ने पता चलेगी कि क्या वाकिए में आब जमजम दुनिया का सबसे बहतरी न पानी है आब जमजम का किसा आप सबी को बखूब मालूम है मुक्तसर ये है कि इबराहिम आले सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मताबिक अपनी बीवी हजरा आले सलाम और अपने बेटे इसमाहिल आले सलाम को एक ऐसी बियावान जगाय पर छोड़ दिया था जहाना खाना था ना पानी जब इसमाहिल आले सलाम की प्यास की सिद्ध बढ़ गई तो अल्लाह के हुक्म से इसमाहिल आले सलाम के जमीन पर एडी रगड़ने से पानी का एक ऐसा चसमा फूटा जिसे आज हम जमजम कहते हैं जमजम का मतलब होता है ठहरना हाँ यह वाले हमने सुना है जमजम का कुवा पानी के दिगर कुवें से काफी अलग है जमजम के कुवें में पानी कहां से आता है इसकी तहकीक एक सौदी माहिरीन ने की जो जमजम पानी के माहिर है जिनका नाम डॉक्टर यहया है डॉक्टर यहया बताते हैं कि जमजम के कुए में पानी मक्का की पहाड़ियों में बनी दरारों से बहता हुआ आता है पहाडियों में ये दरारें तब बनी थी जब जब जिब्रील अले सलाम ने इसमाइल अले सलाम के लिए जमीन से पानी निकालने के लिए अपना पर जमीन पर दे मारा था जिसके торовous मका की पहाडियों में इस कदर महीन दरारें पड़ गई थी कि आज के विज्ञानिक भी इन धरारों को देख कर हैरान हो चुके हैं आब जम जम पूरी दुनिया में क्यों सबसे बहतरीन और अलग किस्म का पाणी है यह एक जापानी विज्ञानिक ने साबित करके दिखा दिया है इस जापानी विग्यानिक का नाम मिसारो मोतो है मिसारो मोतो दुनिया भर के अलग-अलग किस्म के पानी पर रिशर्च करते हैं यह जापान के मसहूर विग्यानिक है और हार्डो नामी एक इलमी तहकीक मरकज के मेनेजर है वोटर किशलाई जैसे नजरिये के भी बानी है डाक्टर यहया की जब इस जापानी विग्यानिक से मुलाकात हुई तो इनों ने मिसारो मोतो को आब जमजम के बारे में बताया और कहा कि आप इस पानी पर भी तहकी करें जब मिसारो मोतों ने जमजम पानी पर तहकीड करना सुरू किया तो वो इसकदर है़ान और परिशान हो गई और बोल पड़े कि ये कैसा पानी है इस पानी की خुसूशियात हर तरह के पानी से अलग है मिसारो मोतों ने आबे जमजम पर रिसर्च करके बताया कि खालिस आबे जमजम पाने के मॉलिकूल्स को माइक्रोसकोप में नहीं देखा जा सकता जमजम पानी इतना ताकतवर है कि इसके मॉलिकूल्स को देखने के लिए और इसके kryшTल बनाने के लिए जमजम पानी की एक बुंद को दिगर पानी के हजार बुंदों में मिलाना पड़ता है तब जाकर जमजम पानी को मैक्रोस्कोप में तेख़जा सकता है इसके साथ ही मिसार मोतो ने एक और हैरान कर देने वाला खुलासा किया कि जब जमजम पानी की सिर्फ एक बूंद को दिगर पानी की हजार बूंदों में मिलाया जाता है तो इन हजार बूंदों में भी वही खुसूसियात पेदा हो जाती है जो आवे जमजम में होती है समाने पानी के क्रिश्टल जब बनते है तो हर एक क्रिश्टल की बनावट अलग-अलग होती है मगर जब मिसारों मोतों ने जमजम पानी के क्रिश्टल बनाए तो वो हैरान रहे गए उन्होंने पाया कि जमजम पानी का हर एक क्रिश्टल एक जैसा और दिगर पानी के क्रिश्टल से ज्यादा खुबसूरत बनता है जब मिसारमोतों को बताया गया कि मुसल्मान आबे जमजम पर बिस्मिल्लाह और कुरानी आयत पढ़कर पीते हैं तो मिसारो मोतों ने इस पर भी तहकी करनी सुरू कर दी। इस बार वो फिर से हैरत में पढ़ गए कि ये कैसे हुआ। और होने पाया कि जब जमजम पानी पर बिस्मिल्लाह या कुरान पढ़ा जाता है तो जमजम पानी के क्रिश्टल बदलने लगते हैं और इस पानी की खुसुशियात ओर जादा बढ़ जाती है। दुनिया का हर मुसल्मान आवे जमजम को दुनिया के हर पानी से बहतरीन मानता है। मुसल्मानों को जमजम पानी को सबसे बहतरीन पानी मानने के लिए किसी विग्यान की जरूरतन नहीं है पर मिसारो मोतों की यह तहकीक उन गेर मुसल्मानों की आँखे खोलने के लिए काफी है जो इसलाम को सक्की नजरों से देखते हैं आवे जमजम दुनिया का एक मातर ऐसा पानी है जो कभी खराब नहीं होता ना ही इसमें कभी कीड़े या कोई बीमारी फेलाने वाले जानवरं पेदा होते हैं आम तोर पर पानी के हर कुए में काई का जम ना सामाने बात है मगर जमजम का कुऊंओ एक मात्र ऐसा कुऊंओ है जिसमे आज तक काई नही जमी है आफ जमजम ऐसा करिसमाई पानी है जो इसे पीने वाले को ताकत परदान करता है इस выпуск से आप चाम जमजम पानी के बारे में फरमाया था कि जमजम भूखों के लिए खाना है और बिमारों के लिए शिफा है अमेरिका में दवाईों के सोबे में एक उस्ताद थे जिनके दो बेटे थे एक दिन एक बेटा जबर्दस्त हादसे का सिकार हो गया था हादसे में सरीर का एक चुताई हिस्सा खराब हो गया लागों रुपे खर्च किये मगर डॉक्टर ने जवाब दे दिया वो उस्ताद बताते है कि मेरी एक मुस्लिम दोस्त से मुलाकात हुई जिसने मुझे कहा कि बेटे को जमजम पिलाओ इंशालला सिफा मिलेगी मैंने ऐसा ही किया और कुछ ही अरसों बाद मेरा बेटा एकदम ठीक हो गया वो उस्ताद कहते है कि कैसे पानी के चंद कतरे मेरे बेटे को ठीक कर सकते हैं उन्हें इसी चीज ने इसलाम की तरफ खींचा और आज वो और उनका सारा खानदान मुसलमान बन सुका है जरा देखो अल्ला ने कैसे पानी के चंद कतरों के जरिये उसकी चान बचा ली जमजम कोए की गहराई तकरीबन 30 मीटर है जिसमें 13 मीटर या कुछ कम और जगय की मिट्टी या गाराह वगेरा है जिसे अपक्का कर दिया गया है जर्मनी में एक मसुहर पहाड़ है जिसका नाम enfs है यह पहाड फ्रांज तक फेला हुआ है फ्रांज की ओर इस पहाड़ पर पानी का एक ऐसा चस्मा निकलता है जिसे दुनिया का सबसे साफ पानी माना जाता है जिसका नाम अव्यान है यह पानी बाई कार्बोनेट से भरबूर है अव्यान की एक लिटर पानी में 357 मिली लिटर बाई कार्बोनेट पाया जाता है मगर जब आबे जमजम पर तहकीक हुई तो पाया गया के जमजम की एक लिटर पानी में 366 मिली लिटर बाई कार्बोनेट पाया जाता है लिहाजा आज साइसी एत्बार से दुनिया का सबसे साफ पानी आवे जमजम है इसलिए आज मैं कहूंगा कि हमारे नभी सलल्लाहु आले वसलम का फर्मान बिल्कुल सचा है कि रुखे जमीन पर मौजुदा पानियों में से सबसे पाक और साफ पानी जमजम है साइंस के हिसाब से यार बहुती कमाल वीडियो है जमजम का पानी अगर हमें नसीब हुआ तो हम जरूर पीना चाहेंगे पहुती नसीब की बात होगी जम जम कपानी पीना और जैसे कि according to science भी कहा गया है जो तैकिकात हुई है जो जो साइंटिफिक ने रिसर्च की है उसके हिसाब से जम जम का पानी साब से साफ है तो वो अच्छी बात है यार हमें बहुत अच्छा लगा ये वीडियो को देखके और हमें नसीब हो तो हम जरूर पीना चाहेंगे अगर कभी हम उस सिटी में गोमने गए तो जहां पे साओधी में और वहापे हें मिला तो हम जरूर पीएंगे और में भी यह मिलता होगा सभी के लिए होगा ऐसा तो मुझे बताhone में साहिद में हुआ है जो एक है शुल्ब या मतलब कि निया मुस्लीम के लिए तो आप लोगा मैंट आपके फिलाल वीडियो बहूत अच्छी थी इंट्रेस्टिंग थे इंटरस्टिंग दो और पानी के बारे में में और कुछ नया सीखने को मिला है तो मजा आया है आप लोग पताइए कैसी लगी शेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चाहिए और मिलते आप से इस तरह के नेक्ट वीडियो तब तक के लिए टाटा बाबाई एंट टेक केर, थैंकिए फोर वोचिंग इस वीडियो